So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Oil Corporation लिमिटेड की। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना, क्योंकि इसके dividend के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। डायरेक्टर की ओर से बड़ी अनाउंसमेंट यहाँ पर हुई है, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो। साथ ही प्राइस एक्शन सीखना चाहते हो सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, जिसका नाम है चार्ट वाला। और साथ ही यहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी की अपडेट चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Indian Oil Corporation लिमिटेड, यहाँ पर अगर हम बात कर ले स्टॉक की तो 90.45 रुपीज़ के अराउंड तक आज हमें मिली है क्लोजिंग। स्टॉक की अगर बात कर ले बेहतरीन रिटर्न हमें मिले हैं स्टॉक ने। अगर आप देखोगे मॉर्निंग में ही एक अच्छा गैप अप ओपनिंग यहाँ पर हुई थी। स्टॉक अगर आप देखो 90.45 रुपीज़ पे लेवल पे क्लोजिंग दी है, 75 पैसे तक की यहाँ पर इसने तेजी भी बताई है। वही अगर देखें 0.84% के बेसिस पे शेयर बढ़ा है। 89.85 रुपीज़ के अराउंड ये ओपन हुआ, 90.70 रुपीज़ के अराउंड तक के हाई है। कल भी स्टॉक में अच्छी ग्रोथ हमें नजर आई थी, अच्छी बढ़त हमें नजर आई थी। यहाँ पर अगर हम बात कर लें पिछले कुछ टाइम से स्टॉक काफ़ी अच्छे मोमेंटम बता रहा है, अच्छी ग्रोथ के साथ स्टॉक बढ़ने की यहाँ पर कोशिश कर रहा है। और पाँच दिन में एक बड़ी गिरावट भी हमें देखने को मिली। 6 अक्टूबर के बाद स्टॉक गिरा, बट उसके बाद रिकवरी भी आई है। एक महीने में गिरावट नज़र आती है स्टॉक में दो रुपये पैंसठ पैसे तक की, बट आने वाले टाइम में एक गिरावट जो है ख़त्म होने वाली है, एक अच्छे सपोर्ट के साथ बढ़ने वाला है शेयर। छः महीने में तेरह रुपये तक की बढ़त है और एक साल में तेईस रुपये साठ पैसे तक की। तो एक रेंज यहाँ पर काफ़ी अच्छी बन रही है, स्टॉक में ब्रेकआउट मिल रहे हैं, उन ब्रेकआउट्स के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप इस न्यूज़ को देख लो। Indian Oil Corporation के को लेकर एक न्यूज़ जब से आई है तब से शेयर काफ़ी अच्छी तरीके से मोमेंटम बता रहा है। The state owned oil retailer has appointed Anuj Jain as a director. तो यहाँ पर जो IOC का फाइनेंस डायरेक्टर है उसकी यहाँ पर बड़ी घोषणा है। फाइनेंस डायरेक्टर यहाँ पर चेंज किया गया और अनुज जैन को एज अ डायरेक्टर इन्होंने अपॉइंट किया है। और वही अगर देखें, Jain has over 27 year experience in the field of finance. तो यहाँ पर जो अनुज जैन है उन्हें 27 साल का अनुभव है फाइनेंस, टैक्सेशंस एंड कमर्शियल ऑब्सेस्ड में ऑब्सेस्ड में। और ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री में, वो काफ़ी टाइम से है, 27 साल से है। तो यहाँ पर एक बड़ी अनाउंसमेंट हुई है जिसके बाद जो ये शेयर है आप देख सकते हो 9 अक्टूबर के बाद तो बढ़त ही बढ़त है। वही अगर हम बात कर लें जो सीएफओ है कंपनी के वो संजय कुशाल, तो उनकी ओर से यहाँ पर ये चीज़ें कही गई हैं, इस पॉइंट को आप नोट डाउन करो। और वही अगर बात कर लें dividend की, तो हाँ कंपनी में dividend का भी अनाउंसमेंट होने वाला है। कैसे अनाउंसमेंट होगा आगे बताऊंगा, बट यहाँ पर हमें dividend नेक्स्ट मंथ क्यों मिल सकता है, नवंबर के महीने में यहाँ पर dividend हमें क्यों मिलेगा वो भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। नवंबर दिसंबर के अराउंड तो dividend मिल ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखो हर साल स्टॉक 2 से 3 बार dividend देता है।
बट 2023 में सिर्फ एक ही बार हमें आईओसी की ओर से dividend देखने को मिला। तो यहाँ पर हाईली चांसेस नज़र आ रहे हैं कि हमें Indian Oil Corporation लिमिटेड में आने वाले टाइम में एक dividend का यहाँ पर अनाउंसमेंट होता हुआ नजर आए, क्योंकि यहाँ पर 2022 में दो बार dividend मिला है, 2021 में दो बार dividend मिला है। 2021 की अगर बात कर ले तो दो बार यहाँ पर dividend नहीं, लगभग चार बार मिला, सॉरी, और 2020 में एक बार मिला था, 2019 में यहाँ पर दो बार मिला था। तो यहाँ पर कंटिन्यूएशंस है, कंपनी की ओर से लगभग सैंतीस बार dividend दिया गया है और हर साल दो से तीन बार dividend देती ही है, बट इस साल एक ही बार dividend मिला है। तो यहाँ पर कुछ बड़े फर्म्स की ओर से कुछ अच्छे यहाँ पर चीज़ें कही जा रही हैं। यहाँ पर क्वार्टर टू रिजल्ट्स अगर देखिए तो यहाँ पर ओएमसी की जो रिपोर्ट है उसमें एक शार्प राइज हमें देखने को मिलेगी इसके रिजल्ट्स में, और आईओसी यहाँ पर लीड पे रहेगा अर्निंग के मामले में। तो ये कई बड़े जैसे जेम फाइनेंशियल फर्म जो होते हैं और जेम फाइनेंशियल फर्म जो है काफ़ी बड़ा फर्म है, उनकी ओर से ये चीज़ क्लियर कही गई है। तो एक कुछ अच्छी चीज़ें यहाँ पर नज़र आ रही है। क्वार्टर टू के रिजल्ट जो है एक्सपेक्ट यहाँ पर किया जा रहा है कि काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट होगी। और ये चीज़ हमें पता ही है कि जब भी यहाँ पर रिजल्ट्स आते हैं तब dividend का अनाउंसमेंट होता है। तो हमें पूरी उम्मीद है कि आईओसी की ओर से जो यहाँ पर रिजल्ट्स हैं वो पॉजिटिव आएंगे और कंपनी जिस तरीके से पिछले कुछ टाइम से dividend दे रही है तो यहाँ पर हमें dividend भी काफ़ी अच्छे नज़र आएंगे। इस चीज़ को लेकर भी आप यहाँ पर पॉजिटिव रहो, क्योंकि कई कई बार अगर देखिए नवंबर और दिसंबर में भी dividend दे चुका है। इस पॉइंट को भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर लेना। तो यहाँ पर आईओसी में तो बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो, आने वाले टाइम में एक बेहतरीन रिटर्न देने वाला है, क्योंकि यहाँ पर हाई वॉल्यूम के साथ शेयर में बाइंग भी हो रही है। वॉल्यूम की अगर बात कर लें तो यहाँ पर वन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें नजर आ जाता है। इस पॉइंट को ध्यान रखो, कल भी वन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें नजर आया था। बट जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं कहीं ना कहीं कंफ्यूजिंग क्रिएट होता है, क्योंकि फिफ्टी परसेंट लोग बाय के लिए कह रहे हैं और फिफ्टी परसेंट लोग यहाँ पर सेल के लिए कह रहे हैं। तो यहाँ पर बाइंग सेलिंग के लिए आधे आधे लोग क्यों हैं, तो ये पॉइंट भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर अब बात करेंगे आईओसी के चार्ट्स को, आईओसी के लेवल्स को डिस्कस करने वाले हैं। लेवल्स की अगर बात कर लें तो बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे एक पॉइंट है यहाँ से यहाँ तक, इसे काफ़ी टाइम से अच्छी तरीके से रिस्पेक्ट दे रहा है और एक सपोर्ट यहाँ पर ले रहा है। और वही अगर हम बात कर लें यहाँ से यहाँ तक की, तो स्टॉक में आप देख सकते हो एक राइजिंग वेज टाइप चैनल भी शेयर में क्रिएट हो रहा है। इन अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर आप देखते हो तो शेयर में ऊपर से यहाँ से रिजेक्शन है, इस पॉइंट से भी रिजेक्शन मिला है, आप देखोगे तो कई बार रिजेक्शंस मिल चुके हैं और यहाँ पर और यहाँ पर और यहाँ पर सपोर्ट भी नज़र आते हैं। तो कल भी स्टॉक में वही हुआ, स्टॉक पहले अपसाइड की ओर गया, फिर डाउन साइड की ओर आया, फिर आज भी वही हुआ, पहले स्टॉक अपसाइड की ओर गया, फिर डाउन साइड की ओर। और कल हमें उम्मीद है कि स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा, अच्छे रिटर्न हमें देखने को मिलेंगे। और शेयर में आप अगर मैं कहूँ तो आपको हर शेयर पे दस रुपये तक का भी फ़ायदा हो सकता है। तो ये दस रुपये तक का जो बेनिफिट है वो आपको कैसे होने वाला है मैं आगे बताने वाला हूँ। बट यहाँ पर कल के दिन की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो शेयर में एक राइजिंग वेज टाइप चैनल यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। एक राइजिंग वेज टाइप चैनल यहाँ पर बन रहा है और इसे यहाँ पर नॉर्मली एक बेयरिश टाइप पैटर्न कहा जाता है। इस पॉइंट को भी आप ध्यान में रखो क्योंकि एक राइजिंग वेज टाइप चैनल में ऊपर से रिजेक्शन अगर आता है तो डाउन साइड की ओर अगर ब्रेकडाउन आता है तो एक फॉल कंटिन्यू हो सकता है। इन पॉइंट्स को भी आपको नोट डाउन करना है क्योंकि यहाँ पर एक rising wedge type channel already बन रहा है तो ब्रेकडाउन अगर आता है तो नेगेटिव रहो। इसलिए यहाँ पर 50 परसेंट लोग जो है वो स्टॉक में यहाँ पर बाय करने के लिए और 50 परसेंट जो लोग हैं स्टॉक में यहाँ पर सेल करने के लिए कह रहे हैं। तो इन पॉइंट्स को भी यहाँ पर आप नोट डाउन कर सकते हो। सो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बात करेंगे 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर कि स्टॉक में हमें एक्चुअल में क्या देखने को मिलता है। तो अपसाइड की ओर जो ट्रे, ट्रेड लाइन्स हम बात कर रहे थे, ये जो ट्रेड लाइन्स मैंने आपके साथ डिस्कस की थी, इन ट्रेड लाइन्स का यहाँ पर बिल्कुल एक अच्छी तरीके से ब्रेकआउट हमें देखने को मिल गया है और एक अच्छे मोमेंटम के साथ ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, आप देख सकते हो। तो इन पॉइंट्स को भी नोट डाउन करके रखना है और यही चीज़ें आपको वन आवर के टाइम फ्रेम पर समझ में आने वाली है, क्योंकि वन आवर के टाइम फ्रेम पर आप क्लियर हो सकते हो कि स्टॉक में किस तरीके की ट्रेड लाइंस क्रिएट हो रही है, किस तरीके की यहाँ पर बढ़त की हम उम्मीद कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे एक अच्छे मोमेंटम्स यहाँ पर शेयर में आ सकते हैं। इन पॉइंट को भी यहाँ पर आपको नोट डाउन करके रखना है। तो बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो शेयर में अपसाइड डाउन मोमेंटम है, एक proper falling wedge type pattern बन रहा है। दो रेंज यहाँ पर क्रिएट कर रही है। यहाँ पर रेंज की अगर बात कर लूँ नंबर वन और नंबर टू, यहाँ से बिल्कुल सपोर्ट मिला, सपोर्ट के बाद ये ऊपर जा रहा है। इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन कर लो। और यहाँ पर आप देखोगे ऊपर से कई बार शेयर में रिजेक्शंस मिले हैं, डाउन साइड की ओर से कई बार सपोर्ट हमें देखने को मिले। यहाँ से भी अगर देखें इसराइल वॉर के कारण यहाँ पर कहीं ना कहीं एक ह्यूज गैप डाउन यहाँ पर हमें देखने को मिला था, जिस वजह से यहाँ पर गिरावट आई। बट डरने वाली बात नहीं है क्योंकि स्टॉक ने सडन एक रिकवरी बताई और मैंने एक चीज़ कही थी कि ब्रेकआउट अगर मिलता है तो बिल्कुल आप आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर रह सकते हो, क्योंकि ये शेयर यहाँ से एक बड़े मोमेंटम बता देगा। तो एग्जैक्टली वही चीज़ हमें देखने को मिल रही है, शेयर धीरे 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 है जो ऊपर की ओर बिल्कुल जाने वाला है। तो एटलीस्ट 96 के अराउंड टारगेट आप रखो वन आवर के टाइम फ्रेम पर। बट वही अगर आप थोड़े और बड़े टाइम फ्रेम पर जाओ, जैसे हम जाते हैं डे वन के टाइम फ्रेम पर कि डे वन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में एक्चुअली यहाँ पर क्या देखने को मिलता है, तो डे वन के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो बिल्कुल हम उम्मीद कर रहे हैं कि हंड्रेड के टारगेट के आसपास जाए, क्योंकि हंड्रेड रुपीज़ का जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट लेवल था इसके लिए, और उस पॉइंट से ये काफ़ी बार गिरा भी है। यहाँ पर आप देखोगे हंड्रेड के अराउंड का ये लेवल है, उस पॉइंट से यहाँ से गिरावट आई थी, यहाँ से गिरावट आई थी, ठीक है। और यहाँ पर वही टारगेट हम रख रहे हैं क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे गैप भी पेंडिंग है, एक गैप डाउन हुआ था, एक गैप पेंडिंग है, और एक गैप जैसे ही फील होता है स्टॉक सीधा हंड्रेड के अराउंड भी जा सकता है। तो इसीलिए अब नब्बे के अराउंड ट्रेड कर रहा है तो हंड्रेड के अराउंड जाता है तो आपको टेन रुपीज़ तक का बेनिफिट आपको हर शेयर पे होने वाला है। इस पॉइंट को भी आप नोट डाउन कर लो। सो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर।